गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का हमारा जो विषय है बेटा, सांवले सपनों की यादें। आज हम पाठ अध्ययन करेंगे सांवले सपनों की यादें। लेखक है जाबिर हुसैन। जाबिर हुसैन ने सालिम अली के जीवन से जुड़ी हुई घटनाओं को याद करके, यानी कि उनकी मृत्यु के तुरंत बाद ही सांवले सपनों की यादें संस्मरण लिखा है। सालिम अली एक बर्ड वाचर थे, यानी कि पक्षी प्रेमी थे। उन्होंने बचपन में ही पक्षियों से ज़्यादा लगाव था। जैसे बचपन में ही एक गलती से सालिम अली के हाथों एक गोरैया घायल हो गई थी। उस घायल गोरैया को देखकर उनका मन बेचैन हो उठा और उसी दिन से वे पक्षियों की खोज में रुचि लेने लगे। वे पक्षियों की खोज में जंगल में जाते और वहाँ प्रकृति के अन्य रहस्यों को जानने समझने लग जाते। इस प्रकार वे पक्षियों और प्रकृति के रहस्यों के विषय में जानने के लिए एक से एक ऊंचाइयों को छूते चले गए, मानव प्रकृति के प्रतिरूप ही बन गए। तो बेटा आज हम ये जो संदर्भ पढ़ेंगे, पाठ पढ़ने से पहले संदर्भ पढ़ेंगे, पूरा लेसन समझ आ जाएगा। देखिए, प्रकृति प्रेमी सालिम अली एक विचारशील व्यक्ति थे। प्रकृति तथा पक्षियों के प्रति उनके मन में कभी न खत्म होने वाली जिज्ञासा थी। उनका जीवन काफ़ी रोमांचकारी था तथा उनका स्वभाव भ्रमणशील था। कभी कभी वे किसी भी वक्त पक्षियों के बारे में पता करने निकल जाते थे। सांवले सपनों की याद पाठ हमें पर्यावरण के प्रति लगाव रखने की शिक्षा देता है। पर्यावरण को बचाना प्रत्येक व्यक्ति का कर्तव्य है, जो हमारी रक्षा करता है, हमें उसकी रक्षा करनी चाहिए। यदि हम उनकी रक्षा नहीं करेंगे तो हमारी रक्षा भी खतरे में आ जाएगी। पर्यावरण को बचाने के लिए हमें कड़े प्रयास करने चाहिए। हमें अपने प्रियजन से बिछड़ने पर दुख होता है, उसी तरह हमें पर्यावरण या या प्रकृति को नष्ट होते हुए देखते हुए हमें दुख होना चाहिए। तो ये प्रस्तुत जो पाठ है, एक संस्मरण है। ये सालिम अली साहब के जीवन की प्रमुख घटनाओं का वर्णन करके उनके व्यक्तित्व पर प्रकाश डाला है। देखिए बेटा, सालिम अली प्रकृति प्रेमी थे। उन्हें पक्षियों से विशेष लगाव था। पक्षियों की खोज और सुरक्षा के लिए उन्हें अपना जीवन लगा दिया। सालिम अली के जीवन के उल्लेख के माध्यम से आम व्यक्ति को प्रकृति के प्रेमी और पक्षियों के प्रति सहानुभूति रखने की प्रेरणा मिलती है। जैसे आने वाले पीढ़ियों के लोग सुंदर सुंदर पक्षियों के चित्र ही देख पाएंगे अगर हम अपनी प्रकृति और पर्यावरण को नहीं बचाएंगे। हम शुद्ध हवा और स्वच्छ वातावरण में सांस लेने के लिए तरस जाएंगे। तो प्रत्येक व्यक्ति का कर्तव्य बनता है कि हमें पशु पक्षियों और अपनी प्रकृति से प्यार होना चाहिए, तभी हमारा जीवन संभव है। धन्यवाद।